कि आखा है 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 कि सब्सक्राइब को रपने भक्तों जो जग्यासा आई है आपकी तरफ से कि ब्रह्मा कि सहस्वती से क्या सचमुच में विवा हुआ था इस पर बहुत सारे प्रश्ण उठाए जाते हैं कि विशेशकर सनातन धर्म के विरुद्यों दोवारा तो यहां बताऊं कि यहां पर पुत्र पुत्री का जो संबंद बताये गया है यह सिम्बॉलिक है कि ब्रह्मा कोई व्यक्ति नहीं है हमारे आपके जैसा कपड़े पहना हुआ और नहीं सरस्वति कोई द्यक्ति है साड़ी पहने वी ब्रह्मा क्रियेशन की सक्ति है तो वह सक्ति जो क्रियेशन की है उसका पुराणों में मानाव के रूप में जिक्र कर दिया गया है मानाव रूप धारन करा दिया गया है चार सार बता दिया गया है तो यह जो है यह चिन्न के रूप में है पहचान के रूप में है चारों दिशाओं में क्रियेशन हो रहा है और जब उन्होंने creation किया तो वाक्षक्ति की पुत्पत्ति की सरस्ति का नाम वागेश्वरी है और ध्वनी की जो सक्ति है उसे सरस्वति काते हैं और उस ध्वनी से ही सब्द बनते हैं वर्ण बने सब्द बने विचार बने विचार बने विचारों के स्रिंखला अविच्छंद बने संगीत बना पद बने तो जो वागेश्वरी है यानि जो ध्वनी सक्ति है सब्द सक्ति है ले बद्ध छंद सक्ति है वह जो है क्रियेशन है पर्थम क्रियेशन पर्थम स्रिष्टि और उसके साथ पुना जो है जो उर्जा है स्रिष्टि करने की उसका उसके साथ फिर संबंद होता है और चुकि श्रिष्टि कि जो सक्ति है उसने इसको उत्पन किया और उत्पन करने के बाद ये वागय स्रिक आलाई तो इसलिए इसे पुत्री का भी नाम दिया गया और उसके साथ जो स्रिष्टि के सक्ति है वह वाख सक्ति के साथ मिल करके फिर अन्य सक्तियों की रचना होती है इस अर्थ में ही कहा जाता है कि ब्रह्मा ने अपने पुत्री के साथ ही विवा किया इसे हम अपने मानवी या सामाजिक मुल्यों के इसाब से नहीं देखें हर एक गट्ति को अपनी रचनाओं पर गर्व होता है और यहां उनकी रचना जो स्रिष्टी की रचना थे वह वाख सकती थे उसे गर्व होना ही चाहिए तो वह प्रथम रचना थे और वहां से फिर अन्य रचना है अन्य स्रिष्टी के चीज़ें बनने जुरूँगी क्योंकि बिना ध्वनी के पहले तो उत्पत्ति हो गई अब बिना ध्वनी के फिर अन्य चीज़ें उत्पत्ति नहीं होगी जितने भी उरजाएं हैं सब ध्वनी उरजा से उत्पन होगी जितने भी पदार्थ हैं फिर फिर वे इस से उत्प कर लिया बस इतना ही मतलब है ओमार